नमस्कार मैं आपका सौगत करता हूँ अपने ब्रैंड यू वीडियो में जैसे कि आप देख रहे हैं अगर आपने हमारा चैनल का वीडियो उपन कर दिया है और हमारे फैमली में नहीं जुड़े हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दवाईए आज मैं इसलिए क्योंकि यह इंडियन कंपनी का है जिस कंपनी के नाम में ही इंडियन जुड़ा हो वो धंदार कैसे नहीं हो सकता है एक भरोसे मनदार कंपनी नाइटोजन लिक्वेट कंटेनर की मतलब खेतर में सबसे पहली मैनुवेक्च्छरर है और एक भरोसे प्रड़क्त की स्पेसिफिकेजन कैसे मैं भी आपको बताऊंगा बाड़ी में जैसे कि आप देख रहे है जितना यह दिखने में बड़ा है उतना यह भरोसे मन और जम्मेदारी के साथ मैं आपको देना चाहता हूं और यह बहुत ही जादा बरोसे मन और बद्बूत है और बाकी अर्ट इस तर की कैपिस्प्टी दोसो बचास टोटल करूं तो अब इसे पंद्रासु सीमेंट हो रख जब यह कंटेनर ठाली होता है तो इसका वजन फोटी पॉइंट फाइव होता है और जब भर जाता है तो इसका आउल टोटल वेट होता है फोटी वन पॉइंट था देख रहे इनडरल कंपरी को डिस्क्राइब करने के रवगत नहीं है तो इसका पॉइंट पॉइंट था जीद रखता है कंटेनर्स की कंपनी में सबसे पहला खदम रखने का लाई है जसा कि मैंने आज आज आपको प्रड़क दिखाया बी ये 35 आपको पसंद आया और पसंद आने के अगर आपको ये प्रड़क चाहिए तो स्क्रीन पर दिए हुए रंबस जो मैं आपको फ्लैश कर रहा हूँ आप इस पर कॉल करके बुक कर सकते हैं कैश ऑन डिलिवरी भी विवस्ता है हमारे पास और इसके रावा भी आप ऑनलाइन पेमिंट करके भी प्रड़क पना सकते हैं अगर आप हमारे कानपुचित में नहीं रहते हैं तो आप कहीं दूर रहते हैं तो ये दो विवस्ता हैं ये दो सर्विस यानि की कैश ऑन डिलिवरी या फिर ऑनलाइन पेमिंट करके आप के घर तक पहुश सकता है आप किसी की दूसरे काउं में रहते हो वहां तक आप कहीं पर भी हमें जॉइन करके हमारी फैमली के साथ चोड़ सकते हैं इन तक वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और पीए 35 के बारे में आपको बताया एक 33.3 कैपिसिटी का नाइटोजन लिक्विट कंटेनर जो की मैटल बॉडी का है और इसमें अगर मैं खाली कंटेनर की बात करूं तो यह 14.5 और अगर मैं भरे कंटेनर की बात करूं तो 41.5 होता है और इसमें जो लिक्विट नाइटोजन गैस का जो वज़न है वो जिसकी कैपसिटी है वो 33.3 होती है एक इंडियन ओल कंपनी का जाचा पर का भरो से बन प्रड़क्त जो कि मैंने जो सोसल हैंडिल दे रखे हैं आप वहां पर भी जॉइन करिए और हमारी फैमिली के साथ जुड़िए मैं समय समय पर अपडेट देता रहता हूं कंपनी के ने ने प्रड़क्त के बारे में और जहां तक कि हम लोग कुछ नए चीज़े भी लांच करने वाले हैं और इस चीज़े आपको दिखाने वाले हैं तो ऐसे ही एक उनिसिटी बनाए रखे और अब इसे ही बीडिंग सेंटर के साथ चुड़े रहें जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ अब इसे ही बीडिंग सेंटर आपके साथ हमेशा दत पर रहें नमस्कार्ज कर दो सेंट्सक्राओ और दूपी ही बीडिंगर सकुख में सेंटर आपके साथ हमेशा नमस्कार्च कि मैं उनिसियर अँस्यूस